नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Mesh Rashi तीस तीन two thousand twenty three, दो हज़ार तेईस को मंगल और बुध का परिवर्तन राजयोग बनने जा रहा है। देखिए, ये जो परिवर्तन राजयोग है वो बहुत से व्यक्ति पर्सन को समझ में नहीं आता है। जितने भी एस्ट्रोलॉजी से जुड़े हुए लोग हैं या जो एस्ट्रोलॉजी में इंटरेस्ट रखते हैं ज्योतिषी शास्त्र के अंदर, तो उनको ये जो परिवर्तन राजयोग है इनके बारे में जानकारी ज़्यादा नहीं है। बहुत से लोगों को होगी, बहुत से को नहीं है, लेकिन मैं यहाँ ये परिवर्तन राजयोग जो है उसके बारे में एक आपको जानकारी थोड़ी संक्षिप्त में देना चाहता हूँ। परिवर्तन का मतलब होता है आपके जीवन में बदलाव आना, जैसे कोई चेंजेस होते हैं। जैसे समझो कि आपकी एक लाइफ एक कंसिस्टेंटली एक सीधी चल रही है, जैसे आप सुबह रोज बिजनेस मतलब काम पे जाते हो, नौकरी या जॉब पे या बिजनेस पे, शाम को वापस घर पे लौट पे आते हो, लेकिन कुछ ना कुछ उसमें मूवमेंट नहीं है, बस एक कंसिस्टेंसी, जैसे एक के हिसाब से जो लाइफ चलती है, यही करना है, सुबह उठना, शाम को ये जाना है, मतलब खाना पीना सो जाना है, बस उसमें कोई चेंजेस नहीं आ रहा लाइफ के अंदर। तो ये जो परिवर्तन राजयोग है वो जब भी कुंडली में बनता है, अगर आपकी जन्म की कुंडली के अंदर ये राजयोग है तो आपके जीवन में चेंजेस आने चालू हो जाएंगे जब ये परिवर्तन राजयोग काम करना चालू करेगा। इसमें अभ्यास जरूरी है, कब ये काम करना चालू करता है परिवर्तन राजयोग, ये कुंडली के कौन से कौन से ग्रहों के बीच में परिवर्तन है, एक्सचेंज योग जिसको बोलते हैं। आप मेरे घर में, मैं आपके घर में, उसको एक्सचेंज योग बोलते हैं। यहाँ परिवर्तन राजयोग अगर आपकी कुंडली में जन्म का बैठा है, कौन से कौन से ग्रहों के साथ है, उसके ऊपर मेन फोकस होगा। जैसे यहाँ बात कर रहे हैं मंगल और बुध के बारे में, तो देखिए यहाँ मंगल और बुध से मैं आपको इसकी जानकारी देता हूँ और वो चीज़ आगे तीस दिन को चेंज होने वाली है। तो ये जो Mesh Rashi है उसके लिए वो कैसा फल देगा, ये जो दो प्लैनेट्स का एक्सचेंज है मंगल और बुध का, उसके ऊपर बात करेंगे। सभी ग्रहों का एक्सचेंज होता है, शुक्र, सभी ग्रहों का किस हिसाब से वो बैठे हैं जन्म कुंडली के अंदर, उसके ऊपर फिर प्रिडिक्शन किया जाता है, उसके ऊपर फिर फोकस किया जाता है। तो यहाँ मंगल और बुध 30 तारीख को, ये बुध मेष राशि में बैठा है और मंगल यहाँ मिथुन राशि में बैठा है। जो मंगल है वो बुध के घर में है और जो बुध है वो मंगल के घर में है। मतलब मेष राशि जो होती है वो बुध की, मंगल की राशि होती है और मिथुन राशि बुध की राशि होती है। ये दोनों का यहाँ एक्सचेंज होता है, ये और ये। देखिए बहुत बारीक ऐसे प्रेडिक्शन किया जाता है किस किस हाउस का एक्सचेंज है, कौन से कौन से ग्रहों का एक्सचेंज है, कौन सी राशि है, कौन सा लग्न है, वो सब डिपेंड होता है। फिर जाके उसका प्रेडिक्शन किया जाता है कि भाई ये अगर आपकी कुंडली में परिवर्तन राजयोग है तो वो कैसा फल देगा आपको, किस हिसाब से परिवर्तन आपके जीवन में आएंगे, अच्छे आएंगे, खराब आएंगे, किस हिसाब परिवर्तन है तो ये पक्का तय है। लेकिन पहले वो परिवर्तन योग समझो खराब फल देंगे, फिर बाद में उसका अच्छा भी रिजल्ट मिलेगा या फिर पूरा उसका आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये सब डिपेंड है आपकी कुंडली के अंदर परिवर्तन किस किस ग्रहों का हुआ है, किस हाउस का हुआ है, किस राशि में हुआ, ये सब बहुत मायने रखेगा। तो यहाँ बात करेंगे मंगल और बुध की। समझ लीजिए ये बुध यहाँ परिवर्तन होके मिथुन में आ गया और मंगल यहाँ मेष राशि में आ गया, जैसे मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया उस हिसाब से दोनों अलग-अलग राशि में है, एक दूसरे के घर में है, लेकिन एक्सचेंज योग में परिवर्तन में दोनों फिर अपनी अपनी राशि में आ जाते हैं। लेकिन ये कब फल मिलता है जन्म कुंडली के अंदर, जब उसका पीरियड आता है, हर ग्रहों की एक अवस्था आती है, हर ग्रहों का एक टाइम आता है, एक समय आता है, उसके बाद उसका फल मिलता है। उसके बाद मतलब उसका परिवर्तन का जो आपको फल मिलना चाहिए, अच्छा या खराब, अगर खराब भी मिलेगा तो लेकिन बाद में उसको अच्छा मिलेगा। वो क्यों अच्छा मिलता है? क्योंकि खुद की राशि में दोनों प्लैनेट्स चले जाएंगे। ये जो राजयोग है उसके अंदर दोनों प्लैनेट्स अपनी खुद की राशि में एक्सचेंज हो जाते हैं, तो वो पहले आपको खराब दिखेगा, फिर बाद में अगर वो कैसे हिसाब से वो गिरा हुआ है कुंडली के अंदर उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो यहाँ ये दोनों समझ लीजिए, मंगल बुध यहाँ से मेष में चला गया और बुध यहाँ से यहाँ आ गया एक्सचेंज के अंदर, ये दोनों का एक्सचेंज हो गया। तो यहाँ तीस तीन दो हज़ार तेईस से ये दोनों प्लैनेट्स परिवर्तन करने वाले हैं। करीबन 24 दिन का पीरियड है, 24-28 दिन का। तो यहाँ मंगल राहु के साथ कंजक्शन करेगा। देखो जैसे यहाँ मंगल आ जाएंगे यहाँ से यहाँ, तो राहु के साथ कंजक्शन करेंगे और बुध मिथुन राशि में आ जाए। तो मेष राशि वालों को ये क्या फल देगा? सबसे पहले आपकी जो राशि का लॉर्ड है वो ही मंगल है, और मंगल खुद यहाँ एक्सचेंज होके अपने घर में आ जाएगा। लेकिन ऑलरेडी यहाँ जन्म का चंद्र बैठा है और गोचर का राहु बैठा है। तो देखिए, ये मंगल और चंद्र अच्छे रिजल्ट देंगे, लेकिन यहाँ मंगल और राहु अंगारक योग बन जाएंगे। आपके अंदर उस टाइम के आसपास आपके अंदर एक आवेश, गुस्सा और एक चिड़चिड़ापन जिसको बोलते हैं वैसा आ जाएगा। आप कोई हड़बड़ी में या जल्दबाजी में कोई ऐसा डिसीजन भी ले सकते हैं जो आपको नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि यहाँ मंगल और राहु जो दोनों प्लैनेट्स है वो एक दूसरे से कट्टर दुश्मन है। और जब भी मंगल यहाँ आ जाएगा तो वो अपना रंग रूप दिखाएगा राहु उसके साथ, क्योंकि राहु के पास ताकत ज़्यादा है मंगल से भी, क्योंकि उसने अमृत पिया हुआ है तो उसकी ताकत बढ़ जाती है। तो यहाँ मंगल के साथ राहु वो पाप ग्रह है, वो कभी भी अच्छा सोचने या अच्छा करने वाला चीज़ नहीं रहेगा। डिपेंड है आपके जन्म कुंडली कैसी है, कौन सा लग्न है, कौन सी राशि है, कौन सी राशि का राहु है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। लेकिन यहाँ मंगल के घर का जो राहु है मेष राशि का, वो दुश्मन के घर का राहु है। तो यहाँ जब मंगल आएंगे तो आवेश, गुस्सा आ जाएगा, ऐसा लगेगा कि अभी मैं किसी का जाके सिर फोड़ दूं, माथा फोड़ दूं, धमाल कर दूं, ये कर दूं, वैसी चीज़ें अभी आपके साथ बन जाएगी। और वो खुद आपके सप्तम स्थान को भी देख रहा है, तो वो हस्बैंड वाइफ के अंदर भी डिस्प्यूट ला सकता है, उसमें भी काफ़ी समस्या आपको प्रॉब्लम हो सकती है, या बिजनेस पार्टनर है आपके। तो ये यहाँ थोड़ा आपको संभालना है। हालांकि ये राजयोग का निर्माण दिया गया, लेकिन आपकी यहाँ कुंडली के अंदर राहु अगर नहीं बैठा होता तो वो राजयोग पक्का था, लेकिन यहाँ गोचर में राहु बैठा है तो इसके हिसाब से यहाँ समस्या प्रॉब्लम आपको ये दे सकता है, पॉसिबिलिटी है। जन्म का आपका मंगल अगर मेष राशि का है तो ये घटना बनेगी। आपका जन्म का मंगल तुला राशि का है, सात नंबर का, तो ये बन सकता है। आपका जन्म का मंगल चार राशि का है, मतलब कर्क राशि का चार नंबर का, तो भी आपको संभालना पड़ेगा। अगर ये मंगल दूसरी राशि के हैं तो इतना आपको भय चिंता नहीं है, लेकिन यहाँ मंगल जब एक्सचेंज में आ जाता है तो यहाँ नुकसान कर सकता है। लेकिन यहाँ बुध यहाँ बढ़िया हो गए हैं, वो मिथुन में अपने खुद की राशि में आ गए एक्सचेंज होके। ये तो फल इसका आपने प्रेडिक्शन किया मंगल का, लेकिन बुध का प्रेडिक्शन क्या होता है? तो बुध यहाँ तीसरे स्थान में बैठ के आपको कोई नया साहस भी करा सकते हैं। देखो एक्सचेंज हुआ है, लेकिन एक खराब फल भी देगा तो एक अच्छा भी देगा, दोनों पॉसिबिलिटी यहाँ बन सकती है। तो बुध यहाँ अच्छे कामकाज भी आपके बना सकता है, आपको डेयरिंग आ सकता है, छोटे भाई बहनों से आपके अच्छे रिश्ते सुधर सकते हैं, वहाँ से आपको कोई फ़ायदा हो सकता है, पड़ोसियों से आपके रिश्तों में सुधार आ सकता है। एक बार पड़ोसियों से ऊपर नीचे भी हो सकता है, लेकिन फिर से उसके साथ व्यवहार आपके अच्छे बन सकते हैं। छोटे भाइयों से जो मतभेद मनभेद है उसमें दूर हो सकते हैं। कोई नया साहस, कोई नया डेयरिंग, नया वेंचर आप अपने जीवन में अभी कर सकते हो, वैसी यहाँ सिचुएशन बन सकती है। क्योंकि अभी मेष राशि क्या है, पीड़ित है, दिमाग काम नहीं कर रहा है, कोई खोटा साहस, कोई खोटी आपसे बड़ी चीज़ भी बन सकती है, मतलब खोटा साहस से आप कोई बिजनेस या कोई ऐसा दिमाग आपका आउट हो सकता है और जो नहीं करना वो चीज़ें आप भी कर सकते हो अभी, क्योंकि आपकी राशि में अभी राहु का भ्रमण चल रहा है। राहु मतलब बिग विचार, बड़ी बातें, बड़े लोग, बड़ा काम, बड़ी फितरत, ये सब राहु की सोच है। तो यहाँ आपके चंद्र मतलब मन, आपके विचारों के ऊपर राहु का अभी पूरा आधिपत्य है, तो उसको आपको संभाल के चलना है। आपकी सोच को कहीं नेगेटिव नहीं कर दे और सोच को बड़ा करके फिर आपको कोई बड़े घाटे में भी डाल सकता है। जैसे आदमी को हवा में ऊपर ले जा सकते हैं, फिर ऊपर से आपको छोड़ देते हैं, वो नीचे आप गिरोगे, तो वैसे भी यहाँ सिचुएशन बन रही है। तो सोच समझ के जैसे यहाँ मंगल आएगा तो आपको जितनी हवा दी गई है राहु के हिसाब से, वो मंगल आते ही वो राहु पूरा अपना खेल चालू कर सकता है। यहाँ बुध आएगा तो फिर भी आपको बुध के लिए भी सोच समझ के प्लानिंग करना है, क्योंकि आपका जो लग्नेश है वो यहाँ पीड़ित हो जाता है। तो जितने भी मेष राशि वाले मेरे भाई बहन हैं, तीस तीन से लेकर समझो चौबीस अट्ठाईस दिन तक उससे पकड़ लीजिए, मोटा मोटा अप्रैल के अट्ठाईस तक आपको समझना है, तकेदारी रखनी है, बहुत प्रिकॉशन लेने हैं। हड़बड़ी में, गुस्से में, आवेश में कोई आपसे गलत स्टेप नहीं लिया जाए, उसके लिए ध्यान रखना है। खास अपने भाई बहनों से संबंध बिगड़ सकते हैं, भाई बहनों में दरार आ सकती है और दरार होने के बाद फिर से रिश्तों में एक अच्छे मूवमेंट भी चालू हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ बुध भी आ गया है। लेकिन यहाँ आपको संभल के चलना है, गाड़ी, वाहन, व्हीकल्स धीमे चलाना है, सोच के चलाना है, बहुत ही प्रिकॉशन लेके अपने वाहन, व्हीकल्स, प्रॉपर्टी के अंदर थोड़ा ध्यान रखना। अपनी प्रॉपर्टी आपके हाथ से जा सकती है, उसमें नुकसान घाटा हो सकता है। वैसी यहाँ ग्रहों की सिचुएशन बता रही है। अच्छे रहो, बढ़िया रहो, खूब आगे बढ़ो।